हेलो गाइस, मेरा नाम है रोहित और आप देख रहे हैं Learn Investment. तो आज हम जिस स्टॉक के बारे में बात करने वाले हैं वो एक शुगर से रिलेटेड कंपनी है और आने वाले टाइम पे एक इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग भी कर रही है। तो इथेनॉल के बारे में आपको अगर नहीं पता है तो मैं आपको बता दूं, तो अगर हम यहाँ पे चलें और अगर हम यहाँ पे सर्च मारें इथेनॉल इंडिया तो आपको यहाँ पे कुछ चीज़ें देखने को मिल जाएंगी। अगर मैं यहाँ पे इथेनॉल सर्च मारता हूँ, इथेनॉल, तो आपको यहाँ पे कुछ देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे आपको साफ साफ लिखने को देखने को मिलता है कि India has adopted ethanol blending in petrol, यानी कि अगर मैं सीधी सीधी फटाफट बातें करें तो इसमें साफ साफ ये कहा जाता है कि आ, इंडिया जो है पेट्रोल के अंदर इथेनॉल मिला के और उसका एक कॉम्बिनेशन तैयार करेगा जो कि आने वाले टाइम पे गाड़ियों में ज़्यादातर यूज़ होगा, जिसके बारे में बहुत सारी न्यूज़ भी है और बहुत सारी कंपनीज पे काम कर भी रही है। 2025 में 2025 तक का ये टारगेट है कि 20% तक इथेनॉल जो है ज़्यादातर पेट्रोल मिला दिया जाएगा, यानी कि 80% पेट्रोल होगा, 20% जो है उसमें इथेनॉल होगा। तो ऐसे में जो स्टॉक जो ऐसे स्टॉक्स है जो इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग करता है, एक्चुअली इथेनॉल बनता कैसे है? इथेनॉल जो है शुगर्स का ही एक आप कह सकते हो बाई प्रोडक्ट बनता है। जब शुगर केन जब शुगर के यानी गन्नों से जब शुगर को क्रिएट किया जाता है तो उसमें इथेनॉल भी क्रिएट होता है। तो ज़्यादातर कंपनी जो है जो शुगर में है आज वो बहुत ही अच्छे रिटर्न दे रही हैं, बहुत ही अच्छा उसमें मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, बहुत ज़्यादा उसमें इथेनॉल प्रोड्यूस किया जा रहा है जो कि आने वाले टाइम पे गाड़ियों में यूज़ हो सकता है। तो फटाफट चलते हैं हमारी स्क्रीनर वेबसाइट पर, जानने की कोशिश करते हैं स्टॉक का नाम। तो स्टॉक का नाम यहाँ पे निकल के आता है vishwaraj sugar इंडस्ट्री। तो अगर यहाँ पे इसके बारे में बात करें कंपनी का, कंपनी करती क्या है, तो आप देख पाएंगे कि sugar industry is engage in the production of sugar and alcohol spirits. ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे sugar alcoholic spirit by distillation including ethanol, ethanol और विनीगर, जनरेशन ऑफ पावर। ठीक है, तो यानी कि पावर जनरेट करती है, शुगर बनाती है और इथेनॉल भी आपका बनाती है। ठीक है, तो इथेनॉल से ही आने वाले टाइम पे पेट्रोल में मिक्सचर होगा और जिससे कि ये जो स्टॉक्स के प्राइस हैं ये भी एक एक लेवल पे अचीव हो सकते हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा अच्छे रिटर्न दे सकते हैं। तो बात करते हैं इसके करंट प्राइस की, तो सत्रह रुपये का करंट प्राइस है और बुक वैल्यू चौदह रुपये की है। तो अभी हम फटाफट इस स्टॉक के बारे में ही जानेंगे कि ये कितना कैपेबल है इतना अच्छा देने के लिए। ठीक है, तो मार्केट कैप की बात करेंगे 325 करोड़ की कंपनी, यानी कि एक स्मॉल कैप कंपनी नजर आती है। कंपनी का अगर स्टॉक की पी की बात करेंगे तो पाँच रुपये का, यानी कि बहुत ही अंडर वैल्यूड स्टॉक है। बट और कंपनी यहाँ पे सबसे अच्छा पॉइंट है, कंपनी यहाँ पे आपको डिविडेंड भी देती है। ठीक है, तो डिविडेंड देती है तो यानी कि अगर आपके स्टॉक में है तो आपको सालाना या फिर दो साल में जब भी कंपनी डिविडेंड देती है तो आपको उसका प्रॉफिट तो मिलता ही रहेगा। ठीक है, अ, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये हो जाती है कि जैसे मान के चलिए कि अभी ये इथेनॉल तो प्रोड्यूस कर रही है, बट लेकिन क्या ये आगे सर्वाइव करेगी? ठीक है, इतने बड़े सेक्टर में आना, इसके लिए बहुत ज़्यादा इन्वेंट्री चाहिए होती है, यानी कि बहुत ज़्यादा आप कह सकते हो मशीनरी चाहिए, इतना ज़्यादा खर्चा लगता है, तो क्या ये सर्वाइव कर पाएगी? तो ये जानने के लिए ही हम स्टॉक स्क्रीनर वेबसाइट पर आए हैं। तो फटाफट चलते हैं हम यहाँ पे प्रॉफिट एंड लॉस पे। तो अगर आप 2019 में बात करेंगे तो 116 करोड़ की कंपनी ने टोटल सेल करी थी। धीरे धीरे करके 2020 में अगर आप आओगे तो ये 362 करोड़ की होती है, यानी कि ऑल हमेशा इंक्रीज़ हुआ है, ठीक है, कहीं पे भी सेल में गिरावट नहीं हुई है। 2022 में अगर आप बात करोगे तो वो 467 यानी करंट अभी चल रहा है ऑलमोस्ट 600 करोड़ का सेल्स, जिसमें कि अगर आप बात करोगे कंपनी के हाथ में नेट प्रॉफिट जो है 60 करोड़ का निकल के आता है अभी करंट में 60 करोड़ का ऑल टाइम हाई जो प्रॉफिट है। अगर किसी स्टॉक का जो प्रॉफिट अगर वो ऑल टाइम हाई है तो ऑब्वियस सी बात होता है जो उसका स्टॉक का प्राइस है वो भी हाई ऑल टाइम हाई की तरफ जाएगा ही जाएगा, ठीक है। बात करते हैं यहाँ पे बैलेंस शीट की, कंपनी में कितना पैसा जो रिजर्व में है, मान के चलिए कभी ना खुदा खास्ता कुछ कंपनी में दिक्कत हो जाए तो उसके पास कुछ रिजर्व है कि नहीं है। तो रिजर्व का मतलब ये होता है कि बैंक में कितना पैसा पड़ा हुआ है पीछे। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे दो सौ साठ, दो सौ चालीस करोड़ के आसपास कंपनी के पास रिजर्व है। कंपनी का जो कर्जा है वो भी 260 करोड़ का नजर आता है, यानी कि ये ऑलमोस्ट न्यूट्रल है, यानी कि जितना बैंक में पैसा है उतना कंपनी बोरोइंग है, उतना ही उस कंपनी ने कर्जा ले रखा है। 260 करोड़ मेरे हिसाब से ज़्यादा फी-, बड़ा फिगर नहीं है, ठीक है। अगर हम बात में बात करते हैं यहाँ पे नीचे अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न जो कि इंपॉर्टेंट फैक्टर है, तो यहाँ पे प्रमोटर्स की होल्डिंग थोड़ी सी कम नज़र आती है, तो थोड़ा सा वीक हैंड नज़र आता है, बट लेकिन अगर एफ आई आई होल्डिंग्स भी यहाँ पे नज़र आती है, डी आई एस अभी इसमें इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, पब्लिक इन्वेस्टर्स में 65% निकल के आता है। इसमें शेयर होल्डिंग पैटर्न थोड़ी सी ऊपर नीचे है, पर लेकिन इसके जो आने वाले टाइम पे मेरे हिसाब से रिजल्ट वैसे बन रहे हैं, तो हो सकता है आने वाले टाइम पे इसमें जो है फॉरेन इन्वेस्टर्स और डोमेस्टिक इन्वेस्टर्स जो है अपनी पोजीशन बनाएं, क्योंकि इसमें अगर सेल्स अच्छी है और इथेनॉल मैन्युफैक्चरिंग करने ही वाली है तो बहुत से अच्छे अच्छे यहाँ पे फैक्टर्स नज़र आते हैं। फटाफट चलते ट्रेडिंग व्यू पर जानने की कोशिश करते हैं कंपनी के हमारे टारगेट्स के बारे में। तो अगर आप बात करोगे तो कंपनी बहुत अच्छे हाई बना चुकी है। यहाँ पर अगर आप बात करोगे तो फोर्टी फाइव रुपीज़ के आसपास का कंपनी का हाई बना, कंपनी ने हाई बनाया है, जिसके बाद फ्रीक्वेंटली कई बार कंपनी नीचे आई है और अभी यहाँ पे तो काफ़ी एक कंसोलिडेशन फेस दे चुकी है। अगर आप देखेंगे तो यहाँ से लेके यहाँ तक कंसोलिडेशन फेस में चल रही है, ठीक है। तो फटाफट बात बात करते हैं कंपनी के कौन सा हमें ब्रेकआउट या हमें क्या टारगेट देखने को मिल सकते हैं। तो अगर आप यहाँ पे चलते हैं, यहाँ से मैं सेलेक्ट करता हूँ हॉरिजॉन्टल लाइन, तो अगर मैं हॉरिजॉन्टल लाइन सेलेक्ट करता हूँ और यहाँ कंपनी का एक लाइन सेलेक्ट करता हूँ, तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि कंपनी ने यहाँ पे एक बार सपोर्ट लिया था, फिर एक बार बिग कैंडल देके ऊपर दिया, बट यहाँ पे एक फेक ब्रेकआउट देने की कोशिश करा, लोगों को फंसाया और लेकिन धड़ाम से नीचे गिरा दिया। उसके बाद कंपनी धीरे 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 सर्वाइव करते हुए, इसको कहते हैं एक कंसोलिडेशन फेज, ठीक है, धीरे धीरे करके आगे बढ़ रही है, कोई बड़ी बड़ी कैंडल्स नहीं है, पर स्लोली ग्रोथ दिखा रही है। वो ये सब इसलिए होता है कि कंपनी लोगों को लगता है कि हाँ ये अच्छा प्रॉफिट दे सकती है, इन्वेस्टर्स को लगता है, तो इन्वेस्टर्स में नीचे वाली पोजीशन में अच्छी सी एक बाइंग रख लेते हैं और एक हाई पे आके बेच देते हैं। जैसे कि आप देखोगे कि यहाँ पे एक बार टूटा था नीचे की तरफ, तो क्या करा, जब लोगों ने यहाँ कहीं बाय किया तो यहाँ आते फिर से सेल करना स्टार्ट कर दिया, दोबारा वो नीचे आ गया, दोबारा ये इस पॉइंट पे आके अटक गया, ठीक है, फिर दोबारा बाइंग आनी स्टार्ट हो गई। तो यहाँ से हमें एक पैटर्न देखने को मिलता है। अगर मैं यहाँ से ब्रश लेता हूँ तो यहाँ से अगर आप देखोगे तो यहाँ से एक बनता है कप और यहाँ से बनता है एक हैंडल जो आने वाले टाइम पे फॉर्म हो सकता है। वो इसलिए हो सकता है क्योंकि मैं सेल्स के हिसाब से प्रिडिक्ट कर रहा हूँ कि सेल्स अच्छी जा रही है इस वजह से, ठीक है। अगर अब मैं यहाँ से अगर आपको हाई दिखाता हूँ तो यहाँ से जो हमारा पहला हाई निकल के आता है, यानी कि जो हमारा पहला टारगेट निकल के आता है वो है 10.41% का, यानी कि ऑलमोस्ट 10% का टारगेट निकल के आता है। वो इसलिए निकल के आता है क्योंकि कंपनी की जो सेल्स हैं, अगर आप देखोगे तो कंपनी के पास अगर हम यहाँ पे चले तो यहाँ पे जो नेट प्रॉफिट है 60 करोड़ का प्रॉफिट निकल के आता है ऑल टाइम हाई से। तो यानी कि यहाँ पे भी आपको एक टारगेट देखने को मिल सकता है क्योंकि प्रॉफिट अच्छा है तो लोग ज़्यादा इन्वेस्ट करेंगे, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पे जो हमारे पहले टारगेट है ग्यारह रुपये का, पर लेकिन हम जानते हैं कि जो शेयर जो कप विथ हैंडल होता है उसका जो अगर हम बॉटम से लेके अप पे सेलेक्ट करें, यहाँ अगर मैं इस पर सेलेक्ट करता हूँ और इसको मैं इस पर लगाता हूँ तो हमारे जो टारगेट है इसको थोड़ा सा हम ऊपर लेते हैं, इसको यहाँ लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं हॉरिजॉन्टल लाइन लेता हूँ और यहाँ पे इसको सेलेक्ट करता हूँ तो अगर आपको लगता है कि आपको मान के चलिए आप यहाँ पे नहीं लेते हैं और यहाँ पे अगर ब्रेकआउट आने पे इसके ऊपर लेते हैं तो यहाँ आपको आपको यहाँ तक के टारगेट मिल सकते हैं। जो लोग सेफ ट्रेड लेना चाहते हैं यानी कि सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो मैं उनको ये सलाह दूंगा कि आप लोग जब यहाँ पे ब्रेकआउट आ जाए इसके बाद लीजिए। पर लेकिन जो कंपनी इतने अच्छे प्रॉफिट अभी दे रही है तो अभी आपको लेने में कोई मेरे हिसाब से दो राय नहीं है। तो यहाँ पे आपको तेईस परसेंट अगर आप अभी बाय करते हैं, यानी कि जब भी मार्केट खुलता है अगर आप यहाँ पे बाय करेंगे तो आपको यहाँ पे 34% तक का गेन देखने को मिल सकता है। तो ये गेन जो है अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे कई बार रिजेक्शन ले चुका है। तो ये टेक्निकल टारगेट्स होता है, ये कोई ऐसा नहीं होता कि मैंने यहाँ से कॉपी पेस्ट किया यहाँ लगा दिया और आपको बता दिया, नहीं, आप खुद देख पाएंगे कि यहाँ पे रिजेक्शन खाया है, यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ रिजेक्शन खाया है, यहाँ सपोर्ट लिया है, ठीक है। तो ये जो टेक्निकल टारगेट्स होते हैं ये मार्केट खुद बनाता है और हमें इसको फॉलो करना चाहिए। मैं अपने हिसाब से इसको कॉपी एंड पेस्ट नहीं कर रहा हूँ, ये ये रियल टारगेट्स होते हैं, ठीक है। तो मेरे हिसाब से अगर आप यहाँ बाय कीजिए, क्यों सेल्स अच्छी है तो आपको कुछ ही दिनों में मेरे को लगता है दिवाली तक में आपको यहाँ तक के टारगेट मिल जाएंगे। इसके बाद आप यहाँ तक के टारगेट्स में अचीव कर सकते हैं। तो यही मेरी इसमें एक एनालिसिस है। अगर आपको एनालिसिस पसंद आती है प्लीज़ कमेंट कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए and subscribe. Thank you all.